सुस्त रहने के छोटे छोटे टिप्स नमबर एक, ठंडा पानी पीने के बाद चाय नहीं पीनी चाहिए, इससे दातों को बहुत नुकसान होता है नमबर दो, मेथी के लड़ू खाने से हाथ पैर और जोडों के दर्द में आराम मिलता है नमबर तीन, अंगुठे पर सरसों के तेल की मालिस करने से आखों की रोसनी तेज होती है नमबर चार, हाट्र अटेक का खत्रा होने पर सुबहा खाली पेट दो कली लहसुन खालें, सबजी में लहसुन का प्रियोग करें नमबर पांच, आयरवेद के अनुसार, खाना खाने के तुरंत बाद नहीं नाहना चाहिए नमबर चै, अगर आपको बूख ज्यादा लगती है, तो खाने में आम का अचार खा सकते हैं, इससे बूख बढ़ जाएगी नमबर साथ, अगर सिर में दर्द हो रहा हो, तो सिर पर सपेद सूती कपड़ा बिगो कर रख दें, दर्द में आराम मिलेगा नमबर आठ, एक रिसर्च में पाया गया है कि आप जितना अधिक पाइवर खाएंगे, आपको दिल का दोरा पढ़ने का खत्रा उतना ही कम होता है, इसलिए अधिक से अधिक सेम सूप और सलाद का पिरियोग करें नमबर नौ, दाना में थी हमेशा सुभा खाली पेट, दोपैर और रात को खाना खाने के बाद आधा चमच पानी के साथ लें, इससे सभी जोड मजबूत रहेंगे और जोडों का दर्द नहीं होगा नमबर दस, एक रिसर्च के अनुसार, ओक्सीजन की उपस्तिती में कैंसर को सिखाएं और कई प्रकार के हानी कारक वेक्टिरिया एवं वायरस नश्ट हो जाते हैं और सरीर का प्रतीरिक्षा तंद्र मजबूत हो जाता है नमबर ग्यारा, दुबले व्यक्ति को दही में किस्मिस वादाम सुआरे आदे पीस कर खाने चाहिएं इससे बजन बढ़ता है दोस्तों अगर आप हमारी वीडियो बारत से देख रहे हैं तो कॉमेंट में जैहिंद लिखना ना भूलें और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें जैहिंद साथियों